Super Saiyan 4 limit break का मुकाबला अगर ultra instinct से हुआ तो कौन जीतेगा? नहीं पता तो कोई बात नहीं, मैं बताता हूँ। Super Saiyan 4 limit break Goku का वो फॉर्म है जो कि उसने super saiyan ब्लू के बाद अचीव किया था। और अगर हम Super Saiyan 4 की बात करें तो वो कोई गॉड फॉर्म नहीं है, वो उसने Super Saiyan 3 के बाद dragon ball gt के अंदर अचीव किया था। Super Saiyan 4 limit break की बात करें तो उसने super saiyan गॉड और Super Saiyan 4 का मिक्सअप करके Super Saiyan 4 limit break का फॉर्मेशन किया था। तो इस हिसाब से हम ये मान सकते हैं कि Super Saiyan 4 limit break एक गॉड फॉर्म भी है। तो अगर हम Super Saiyan 4 को super saiyan गॉड से कंपेयर करें तो Super Saiyan God Super Saiyan 4 को आराम से हरा देगी, क्योंकि Super Saiyan गॉड गोकू की पहली गॉड फॉर्म थी जब उसने गॉड की को अनलॉक किया था, और इस फॉर्म के अंदर गोकू को गॉड की बेसिक पावर मिलती है। और अगर हम Super Saiyan 4 को super saiyan ब्लू से कंपेयर करें तो Super Saiyan blue Super Saiyan 4 को और भी आराम से हरा देगी, क्योंकि उस फॉर्म के अंदर गोकू की बेस पावर तो होती है और साथ ही साथ गॉड की थोड़ी सी पावर और बढ़ जाती है, जिसकी वजह से उसको हराना और भी आसान होगा। बट अगर हम Super Saiyan 4 limit break की बात करें तो ना ही super saiyan गॉड उसे जीत सकता है और ना ही super saiyan ब्लू, क्योंकि गोकू ने वो फॉर्म Super Saiyan ब्लू के बाद अचीव किया था, यानी कि वो फॉर्म गॉड और ब्लू दोनों से ज़्यादा पावरफुल है, क्योंकि उसके अंदर Super Saiyan गॉड और Super Saiyan ब्लू और Super Saiyan 4 तीनों की पावर है। लेकिन अगर हम बात करें कि क्या वो ultra instinct को हरा सकती है तो इसका आंसर है नहीं, क्योंकि हम लोग ये बात तो जानते ही हैं कि गॉड से ज़्यादा पावरफुल एंजल्स होते हैं। तो जो गोकू की गॉड फॉर्म्स हैं, इससे पावरफुल फॉर्म ही एंजल वाली फॉर्म है, जिसको हम ultra instinct बोलते हैं। इस फॉर्म के अंदर गोकू को एंजल की एक बेस पावर मिल जाती है, यानी कि सबसे बेसिक पावर। तो एंजल की बेसिक पावर भी काफ़ी है उस गॉड फॉर्म को हराने के लिए।